अगर आपने मेरी स्किल्स टू लर्न इन 2023 वाली वीडियो देखी है तो वहां पर मैंने काफ़ी सारे फील्ड्स या डोमेन्स बताए हैं जिनका स्कोप काफ़ी बढ़ने वाला है आगे पाँच दस सालों में या अभी दो तीन सालों में ही। उनमें से बहुत सारी फील्ड्स मैंने स्पेसिफिकली पॉइंट की हैं, like blockchain, AppSec, incident response, risk and compliance and cloud. इनमें से आज हम cloud की बात करेंगे कि क्यों ये इतना बज़वर्ड है, क्यों ये ग्रो कर रहा है और अगर आप भी इसके साथ ग्रो करते हो तो आपका करियर कैसे ग्रो हो सकता है। और हाँ, इससे पहले मैं वीडियो में आगे बढ़ूं, मैं आपको बताना चाहूंगा कि आज मैं कुछ लोगों को कॉम्प्लीमेंट्री academic consultation प्रोवाइड कर रहा हूं फ्रॉम Industry Experts, जिसके साथ साथ आपको Scholarship भी मिलने वाली है। तो अगर आपको जानना है कि कैसे अप्लाई करें, क्या प्रोसीजर है इसका, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो आइए शुरू करते हैं। तो देखो, अब दो टाइप के IT infrastructure होते हैं। एक तो सबसे पहले कि जो कंपनी खुद के कैंपस में सेटअप करती है, जिसको हम ऑन प्रमाइस इंफ्रास्ट्रक्चर बोलते हैं, जो डेटा सेंटर्स, नेटवर्क सेंटर्स और जो भी IT के बड़े-बड़े डिवाइसेस हैं वो खुद होस्ट करती है, उनको प्राइवेटली ओन करती है और उन पर अपना डेटा स्टोर करके होस्ट करती है। अब जो दूसरा तरीका है जो कि रिसेंटली पॉपुलर हुआ है, जिसको हम cloud बोलते हैं, वो क्यों पॉपुलर हुआ है उसके बहुत सारे रीजंस हैं। सबसे पहले तो जो आज की डेट में डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है वो काफ़ी एक्सपेंसिव हो गया है। चिपसेट्स की डिमांड काफ़ी बढ़ गई है लेकिन सप्लाई कम है, उसकी शॉर्टेज हो रही है, बट बजट्स इंक्रीज हो रहे हैं क्योंकि आज की डेट में इट्स अ फैक्ट that कोई भी बड़ा बिजनेस टेक्नोलॉजी के बिना बड़ा नहीं बन सकता। अब अगर ऑन प्रमाइस लगाएंगे तो उसके बहुत सारे खर्चे हैं। सबसे पहले तो जो हार्डवेयर लगाओगे आप, उसके लिए आपको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, पावर चाहिए उनको चलाने के लिए, उनके लिए अलग खर्चा लगेगा। उसके बाद जो मेंटेनेंस होगा सारे डिवाइसेस का, उसके लिए अलग डिवाइसेस लगाओगे, उसके लिए अलग स्टाफ अपॉइंट करोगे और अलग मॉनिटरिंग करोगे, तो उसका अलग खर्चा लगेगा। अब जहां पर ये सब आप स्टोर कर रहे हो सारे एसेट्स, जो लैंड है, जो कैंपस है आपका, जो स्पेस है, उसका अलग खर्चा लगेगा। दूसरा रीजन है कि डेटा प्राइवेसी और सिक्योरिटी आज बहुत बड़े कंसर्न्स हो गए हैं, डेटा ब्रीचेस हो रहे हैं, साइबर अटैक्स हो रहे हैं। और जब ऑन प्रमाइस कंपनीज लगाती हैं तो पूरा जो कंट्रोल है, पूरी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो उनके ऊपर आती है। अब अगर उनको कंट्रोल्स की नॉलेज नहीं है तो दे आर डूम्ड। उनके सर्वर्स हैक होंगे, उनका डेटा लीक होगा, उनके अगेंस्ट यूज होगा, उनको फाइनेंशियल और रेपुटेशनल दोनों लॉसेज होंगे। इसीलिए security in cloud is much more complex than the traditional infrastructure. अब और भी रीजंस हैं, लाइक कि अगर एक डेटा सेंटर आपने सेटअप कर लिया एक जगह पे, मान लेते हैं शिकागो में कर लिया, अब मैं इंडिया में बैठा हूं एज एन एम्प्लॉय, मुझे वो एक्सेस करना है डेटा, तो मुझे शिकागो जाना पड़ेगा, तो उसमें परफॉर्मेंस इश्यू आएगा, बहुत ज़्यादा ट्रैवल कर रही है डेटा। और अगर कोई ऑस्ट्रेलिया में बैठा है तो उसको तो और ज़्यादा परफॉर्मेंस इश्यू आएगा। अब इसके लिए कहीं से भी अगर आपको एक्सेस करवाना है, अपना जो डेटा है स्केल करना है बिजनेस को, तो आपको दुनिया में हर जगह अलग-अलग जगह, अ, आपको डेटा सेंटर सेटअप करने पड़ेंगे, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर अलग-अलग जगह सेटअप करना पड़ेगा, उसका अलग खर्चा आएगा रिमोट एक्सेस के लिए। तो और बहुत सारे डिसएडवांटेजेस हैं, मैं गिनाने जाऊं तो। तो एक ऐसा तरीका चाहिए था जिससे ऑर्गेनाइजेशंस अपना मेजर दिमाग और बजट बिजनेस पर लगाएं, स्ट्रेटजी पर लगाएं और IT technology उनको लिमिट ना करे, IT assets का जो सेटअप है उनको लिमिट ना करे जो टेक्नोलॉजी है उसका यूज करके वो स्केल कर पाए। तो ये सब कुछ आपको cloud दे रहा है। Cloud computing is one of the biggest booming markets in the world. कुछ trusted sources like Synergy, Gartner और हैशी कॉर्प के स्टेटिस्टिक्स की बात करें तो 60% of all corporate data cloud में स्टोर्ड है और 90% बिजनेसेस किसी न किसी तरीके से cloud को यूज कर रही हैं आज की डेट में। और cloud एप्लीकेशंस का मार्केट 150 बिलियन डॉलर्स का है अभी, और एस्टिमेट किया जा रहा है कि इस पे जो स्पेंडिंग है वो 600 बिलियन डॉलर्स की हो जाएगी बाय द एंड ऑफ 2023। अभी हमारे पास 3 मेजर cloud प्रोवाइडर्स हैं इन द मार्केट, AWS, Azure और गूगल cloud, जिसमें से 33% इटसेल्फ AWS का है मार्केट शेयर, 20% Azure का है और बाकी का 6-7% is around own by Google. On premise infrastructure businesses को भारी पड़ रहा है, इसका जो कॉस्ट और मैनेजमेंट है, डेटा सेंटर सेटअप करना, मैनेज करना, वो सब कुछ पॉसिबल नहीं है आज के कॉम्पिटिटिव डेट में। सिर्फ बिजनेस पर फोकस किया जा रहा है। तो cloud आपको हर लेवल पे इंफ्रास्ट्रक्चर, प्लेटफॉर्म और सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस देता है, जिसको आप रेंट करते हो, उसको यूज करते हो, आप उसे ओन नहीं करते हो, आप बस उसमें अपना बिजनेस इंप्लीमेंट करते हो और उसकी जो इंटरनल फंक्शनिंग है वो कैसे काम कर रहा है उसकी टेंशन लेने की आपको जरूरत नहीं है। इसका पूरा मैनेजमेंट cloud प्रोवाइडर्स करते हैं। इनिशियल कॉस्ट है ही नहीं इसमें, आप जितना यूज करते हो सिर्फ उतना पे करते हो। और डिजास्टर रिकवरी, लाइक कभी डेटा करप्ट हो गया तो ऑटोमेटिक बैकअप्स होते हैं, बैकअप एंड रिस्टोर, कभी भी रिस्टोर हो सकता है। दुनिया भर में बैकअप सर्वर्स और एज सर्वर्स हैं, कहीं से भी आप एक्सेस कर सकते हो, रिमोटली एक्सेसिबल है पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर, और बिजनेस स्केल करना काफी ईजी हो जाता है। तो यही cloud के एडवांटेजेस और एक्सेप्टेबल डिसएडवांटेजेस के कारण ही ये इतना जरूरी हो गया है बिजनेसेस के लिए। तो ये स्किल तो आपको डेफिनेटली आगे काम आने ही वाली है। और जैसे मैंने बताया था कि cloud के सिक्योरिटी कंसेप्ट्स बहुत कॉम्प्लेक्स होते हैं, तो हमको स्किल्ड प्रोफेशनल्स चाहिए जो कि cloud समझ पाए, इंफ्रास्ट्रक्चर समझ पाए, अटैक समझ पाए और सिक्योरिटी पॉलिसीज बना पाए जिनकी कमी है, तो आप बन सकते हो। अब सवाल ये उठता है कि आपको इंटरेस्ट तो आ गया लेकिन आपको cloud के बारे में कुछ नहीं पता, तो पढ़ाई कैसे करें? तो चिंता मत करो, आज मैं आपको एक ऐसी इंडस्ट्री ग्रेड ट्रेनिंग बताता हूं जिसमें आपको पढ़ाई के साथ साथ डिग्री भी मिलेगी। Introducing PG program in cloud computing by RISE, an online edtech platform in collaboration with KPMG in India. अगर आपको नहीं पता तो KPMG is one of the big four companies जो कि फाइनेंशियल और रिस्क एडवाइजरी बिजनेस करती है, जो कि एक cloud कंसल्टिंग फर्म भी है। इसकी ग्लोबल प्रेजेंस सॉफ्टवेयर प्रोसेसेस को इंप्रूव कर रही है और यही नेटवर्क अपने प्रोफेशनल एक्सपीरियंस से लर्निंग के एक्सटेंसिव रिसोर्सेस लेकर आता है। Cloud computing में जॉब वैरायटीज बहुत ज्यादा हैं। आप हेल्प डेस्क इंजीनियर बन सकते हो, system engineer, DevOps engineer, cloud developer और आईटी कंसल्टेंट, और इसके starting packages can go up to 10 lakhs. इस प्रोग्राम का लर्निंग अप्रोच बहुत ही प्रैक्टिकल है। सबसे पहले तो आपके फंडामेंटल्स क्लियर किए जाएंगे cloud के, उसके बाद जो मेजर cloud प्लेटफॉर्म्स हैं AWS, Azure और गूगल, उन सब के अलग अलग इंडिविजुअल स्टडी मॉड्यूल्स हैं, जिसमें हर प्लेटफॉर्म की basic services, network setup, security, virtualization, DevOps और उसके साथ साथ कुबरनेटिस और डॉकर भी कवर होंगे। कोर्स कंप्लीट करने के बाद आपको एक पीजी सर्टिफिकेट मिलेगा फ्रॉम KPMG in India, जो cloud के हर डोमेन में इंपैक्टफुल है, जिसको अगर आप अपने resume में डालते हो तो आप cloud रेडी हो जाओगे और आप अब जॉब अप्लाई कर सकते हो हर बिग कंपनीज में, including MNCs and big four. इनकी KPMG experts की फैकल्टी है, यही आपका स्किल डेवलपमेंट करेंगे। इसके साथ साथ आपको क्विजेस, असाइनमेंट्स, प्रोजेक्ट सिखाए जाएंगे विद इंडस्ट्री टूल्स। और ये सिर्फ cloud के बेसिक्स के लिए कोर्स नहीं है, इसमें आप बेसिक्स टू एडवांस सीखोगे, जिसमें आप cloud सिक्योरिटी कंसेप्ट्स भी सीखोगे, लाइक एज्योर में आइडेंटिटी एंड एक्सेस मैनेजमेंट से कैसे आप डेटा को प्रोटेक्ट कर सकते हो फ्रॉम अनऑथराइज्ड एक्सेस। और एज्योर में डिफरेंट ऑथेंटिकेशन और ऑथराइजेशन के टेक्निक्स होते हैं, like Azure Active Directory, Active Directory domain services, multi factor authentication, single sign on, role based access control और external identities. Zero trust model ये होता क्या है? ये एक एडवांस टेक्नोलॉजी है जिससे आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन की डेटा को प्रोटेक्ट कर सकते हो from the most advanced threats, जिससे डेटा ब्रीच का रिस्क कम हो जाता है। एज्योर की आइडेंटिटी, सिक्योरिटी और एक्सेस मैनेजमेंट को कैसे आप डिफेंस इन डेप्थ टेक्नोलॉजी के साथ कंबाइन कर सकते हो, जिससे आपके ऑर्गेनाइजेशन का सिक्योरिटी पोस्चर इम्पेनेट्रेबल हो जाए। तो अब बात कर लेते हैं complimentary academic consultation with scholarship, जिसके बारे में मैंने वीडियो में पहले बात की थी। तो आप में से सिर्फ 100 Applicants को ये दी जाएगी फ्रॉम Industry Experts, जिसमें आपको exclusive mentorship along with an exclusive scholarship दी जाएगी for PG program in cloud computing by RISE in collaboration with KPMG in India. And I am telling you guys, ये फॉर द फर्स्ट टाइम हो रहा है मेरे चैनल पे, जहां पर आपको वेरियस Industry Experts से अपने डाउट्स क्लियर करने का मौका मिल रहा है, अपनी करियर गाइडेंस लेने का सुनहरा मौका मिल रहा है, वो भी टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जो भी B Tech, B C A, M C A, B S C, M S C के ग्रेजुएट्स हैं और cloud में करियर स्टार्ट करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में जाओ, एक लिंक है फॉर्म का, उस पर क्लिक करो, फॉर्म को फिल करो, फिर राइस की टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेगी, आपकी प्रोफाइल असेस करेगी। Based on that top 100 applicants को Exclusive academic consultation और एक Exclusive Scholarship दी जाएगी। So all the best to all of you. I hope आपको अच्छा लगा होगा। Cloud एक बहुत ही बूमिंग मार्केट है, इस पर करियर बहुत बढ़ने वाले हैं। तो बस ऐसे ही आप और वीडियोस के लिए वेट करो, आगे चल के cyber security, ethical hacking पे और वीडियोस आने वाले हैं ऐसे ही फ्यूचर रेडी टॉपिक्स पे। तो बस देखते रहिए, सीखते रहिए और गुड बाय।